दोस्तों, आप सभी बिहार पुलिस चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट फाइनल मेरिट लिस्ट का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। तो फाइनली आज आपका इंतज़ार खत्म हुआ। तो चलिए देख लीजिए csbc का ऑफिशियल वेबसाइट पर कितने बजे रिजल्ट जारी किया जाएगा और कटअप कितना किया गया है, सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। और दोस्तों, आप लोगों का ये जो इंतज़ार है पिछले एक दो महीने से नहीं है, पिछले पाँच महीने से आप सभी इंतज़ार कर रहे हैं। तो आज आपका इंतज़ार खत्म हो गया और फाइनली आज चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का मेरिट लिस्ट आएगा। और इसके बारे में दोस्तों आप लोगों को उनतीस अगस्त के वीडियो में बताए थे कि रिजल्ट जो है हर हाल में इसी सप्ताह यानी शुक्रवार तक आ जाएगा। तो आज शुक्रवार है और आज ही मेरिट लिस्ट जारी किया जा रहा है। कटऑफ की बात करें दोस्तों तो कटऑफ के बारे में आप लोगों को बताए थे, जनरल कैटेगरी से अगर आप हैं, जनरल कैटेगरी से है, अगर आपका छिहत्तर मार्क्स आ रहा है, ये फिजिकल की मार्क्स की बात हो रही है, इसमें मेरिट जो बनता है, अगर कोई नए छात्र वीडियो को देख रहे हैं तो फिजिकल में मार्क्स के आधार पर बनता है। इसमें सबसे पहले एग्जाम होता है, जो भी अभ्यर्थी फॉर्म भरते हैं, तो पिछली बार बारह लाख फॉर्म फिलअप हुआ था और इस बार जो नई भर्ती आएगी बारह हज़ार पदों पर, इसमें लगभग पंद्रह से सोलह लाख अभ्यर्थी फॉर्म भरेंगे। तो सबसे पहले आपको लिखित परीक्षा देना है और लिखित परीक्षा में वैकेंसी का पाँच गुना फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। तो लिखित परीक्षा में भी एक सौ में से पचहत्तर क्वेश्चन पर रिजल्ट होता है। तो यहाँ पर मेरिट की बात हो रही है तो मेरिट फिजिकल में मार्क्स के आधार पर बनता है। तो इसके लिए टोटल एक सौ अंक निर्धारित है, पचास अंक दौड़ के लिए है, पच्चीस अंक गोला फेंक के लिए है, पच्चीस अंक ऊंची कूद के लिए है। अब जितना तेज आप दौड़िएगा उस अनुसार आपको मार्क्स मिलेगा और इसी में मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट बनेगा। तो जनरल कैटेगरी से अगर आपका छिहत्तर मार्क्स बन रहा है तो बिल्कुल आपका मेरिट बन रहा है, और इससे अधिक है तो फिर आपको डेट ऑफ बर्थ के कारण से बिल्कुल भी नहीं छटिएगा। होता क्या है कि बहुत सारे अभ्यर्थियों का मार्क्स समान रहता है और यहाँ पर फाइनल मेरिट में क्या होता है कि जितना सीट है उतना ही रिजल्ट देना है। तो उस कंडीशन में डेट ऑफ बर्थ देखा जाता है जिसका उम्र अधिक रहता है, यानी यहाँ पर जिसका बीस इक्कीस साल होगा, इक्कीस बाईस वाले को तो बिल्कुल हो जाएगा यहाँ पर, और जिसका अठारह साल में ही फॉर्म भरे होंगे तो उसको थोड़ा दिक्कत है छिहत्तर मार्क्स पर, ये है। और यहाँ पर ये चीज़ हो गया। और अगर डेट ऑफ बर्थ भी समान रहता है तो उस कंडीशन में नाम का अल्फ़ाबेटिक स्पेलिंग देखा जाता है, ए लेटर वाले को लिया जाता है। ज़्यादातर डेट ऑफ बर्थ में ही छटते हैं समान मार्क्स रहने के कंडीशन में। तो बाद में आप आर टी आई करके भी पता कर सकते हैं। तो अगर आप बॉर्डर लाइन पर अगर आपका छिहत्तर मार्क्स है और अगर आपका एज अठारह है तो फिर भी आप उम्मीद रखिए, यहाँ पर बिल्कुल आपको उम्मीद नहीं छोड़ना है कि मेरा मेरिट नहीं आएगा डेट ऑफ बर्थ के कारण से, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर चौरासी सौ पंद्रह सीट है, अब स्टूडेंट के अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा। अब कम ही स्टूडेंट का छिहत्तर आया होगा तो लगभग सभी का सिलेक्शन हो जाएगा, कुछ ही छटेंगे छिहत्तर मार्क्स पर। अगर इससे अधिक है सतहत्तर या अठहत्तर है तो बिल्कुल भी आप नहीं छट रहे हैं। बीसी की बात करें तो ये मेल की बात कर रहा हूँ, फीमेल के आगे आप लोगों को बताएंगे। बीसी में बहत्तर, ई डब्ल्यू एस की बात करें तो ई डब्ल्यू एस का इससे डाउन जाएगा कटअप छियासठ और ई बी सी की बात करें तो ई बी सी का अड़सठ। तो यहाँ पर क्या है कि इसमें बहुत ज़्यादा आपको अंतर नहीं देखने को मिलेगा, लगभग इसी के अकॉर्डिंग कट ऑफ जाएगा। अब किसी कैटेगरी में हो सकता है एक नंबर आगे पीछे हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा आपको अंतर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। एससी की बात करें तो एससी में बासठ और एसटी में अड़सठ। एसटी में सीट बहुत ही कम रहता है, इस कारण से बिहार में एसटी का cut off EBC EWS के बराबर ही जाता है। तो इस तरह से हो गया। और गोरखा अगर आप है तो मिनिमम पर ही आपका सिलेक्शन होगा पचास पर। गोरखा में अभ्यर्थियों की संख्या नहीं रहने के कारण से जितना सीट रहता है इस बार लगभग 200 प्लस सीट है, तो अभ्यर्थी नहीं रहने के कारण से मिनिमम पर ही सिलेक्शन हो जाता है। और फ्रीडम फाइटर की बात करें तो चौवन। तो यहाँ से ये चीज़ आपको समझ में आ गया। और फीमेल की बात करें तो फीमेल में क्या हुआ था कि पिछली बार फीमेल का जो है फिजिकल आसान था, दौड़ आसान था, इस कारण से जो पुरुष अभ्यर्थी थे उसके बराबर मार्क्स ला लिए थे। लेकिन इस बार क्या है कि फिजिकल थोड़ा टफ कर दिया गया पिछली बार के कंपेयर में, ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पोस्ट के कंपेयर में। तो फीमेल की जनरल की बात करें तो चार नंबर यहाँ पर मेल से डाउन जाएगा, बहत्तर अगर आपका मार्क्स बन रहा है तो बिल्कुल आपका मेरिट आ जाएगा। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो ई डब्ल्यू एस में बासठ हो गया। और बी सी की बात करें तो बी सी का ई डब्ल्यू एस से हाई कटअप जाएगा तो अड़सठ, और ई बी सी का भी यहाँ पर बासठ ही रहेगा। इसके बाद एससी की बात करें तो एससी में अगर आपका चौवन मार्क्स बन रहा है फिजिकल में तो बिल्कुल आपका मेरिट आ रहा है। एसटी की बात करें तो एसटी में यहाँ पर बासठ से चौंसठ तक जा सकता है कटअप। तो ये चीज़ कटअप को लेकर हो गया। तो अब कुछ ही घंटे आपको इंतजार करना है, तो आप अपना रोल नंबर तैयार रखिए, एडमिट कार्ड तैयार रखिए, csbc का ऑफिशियल वेबसाइट पर मेरिट आएगी। इसके बाद आप अपना फटाफट देख लीजिएगा। इसके बाद आगे ज्वाइनिंग की ये सब की प्रक्रिया होगी। तो यहाँ से आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया और मेरिट जो है इसी तरह से जारी किया जाएगा। यहाँ पर आप ये पीडीएफ देखिएगा, ये जो है पिछली बार भर्ती ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पोस्ट मेरिट का है, तो सेम इसी तरह का पीडीएफ रहेगा और इसमें सारा कुछ बताया जाएगा। तो इस बार का जो एग्जाम लिया गया था, भर्ती आई थी नवंबर 2020 में और इसका एग्जाम 14 मार्च और 21 मार्च 2021 को लिया गया था। फिर इसके बाद बीच में कोरोना आ गया तो जून जुलाई में फिजिकल नहीं हो करके फाइनली जनवरी का डेट रखा गया। जनवरी में ठंड के कारण से फिजिकल का डेट बढ़ा करके फिर फरवरी से फिजिकल लिया गया और 10 अप्रैल 2022 को फिजिकल कंप्लीट हो गया। इसके बाद मेरिट जो है दो महीने में दे दिया जाता है, जून में लास्ट तक ही आ जाता है, लेकिन यहाँ पर अन्य कारणों से देरी होते होते इतना देरी हो गया। और इस महीने अगस्त में भी शुरू में ही आ जाता, लेकिन एक लोहार कास्ट का इशू आ गया था कि इसको ईबीसी में रखना था, तो इसी को लेकर सामान्य प्रशासन विभाग को लेटर लिखा गया, फिर कैसे क्या किया जाए, तो ये सब लेटर आया, रिप्लाई आया, फिर यहाँ पर फाइनली सितंबर में दो तारीख को आज मेरिट जारी किया जा रहा है। इसमें आप देखिएगा तो सबसे अधिक जो फेल होता है, दौड़ में ही अभ्यर्थी फेल होता है। और इसके बाद यहाँ पर कटअप भी बताया जाता है। कटअप लिखित परीक्षा में नहीं बताया जाता है, लेकिन फाइनल मेरिट में कटअप यहाँ पर फिजिकल का बताया जाता है। ये जो कटअप आपको दिख रहा है फिजिकल में मार्क्स के आधार पर पिछली बार का कटअप है। यहाँ पर देखिएगा कितना क्या सिलेक्शन हुआ था। पिछली बार छिहत्तर गया था, पुरुष महिला दोनों का सेम। तो इस बार क्या होगा कि पुरुष का छिहत्तर रहेगा, महिला का बहत्तर यहाँ पर। तो ये चीज़ आपको सारा कुछ कटअप के बारे में तो शुरू में बता ही दिया है। तो फाइनली दोस्तों आप लोगों का इंतज़ार आज खत्म हो गया है। आज ही CSBC का ऑफिशियल वेबसाइट पर तीन से चार बजे के बीच में मेरिट जारी किया जाएगा, यानी दोपहर के बाद मेरिट जारी किया जाएगा। तो मैक्सिमम यहाँ पर देरी होगा तो पाँच बजे तक। तो पाँच बजे से पहले CSBC का ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को मेरिट देखने को मिल जाएगा। और जो छात्रों का सिलेक्शन यहाँ पर नहीं होता है तो नई भर्ती भी आ रही है, एक महीने में नई भर्ती भी आ रही है बारह हज़ार पदों पर। तो इसको लेकर आपको अच्छे तरीके से लग जाना है। और अगर आपका इसमें सिलेक्शन नहीं हो पाता है बिल्कुल भी आपको हार नहीं मानना है। बिहार में और सारी बहुत सारी भर्ती आएगी, तो अच्छे तरीके से आप तैयारी कीजिएगा, किसी न किसी जॉब में आपका ज़रूर सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया कि आज कितने बजे रिजल्ट दिया जा रहा है, कितना क्या कट ऑफ जाएगा।